हमारे घरों में पाया जाने वाला समुदरी नमक अलग किस्म से तयार होता और ये सेंध्या नमक एकदम अलग किस्म से इसे कोई बनाता नहीं है, सेंध्य नमक को कोई बनाता नहीं है, ये नमक पूरी तरह से प्राकृतिक है, नैसरगिक है, जो कुदरत की एक अनमोल भेट है हमारे लिए, सेंध्य नमक एक खनिज संपत्ती है जो पहाणों की ख़दानों में पाय जाती है, ये हमारे हिमालय लाहोर में पाया जाता है और यह सबसे अधिक मात्रा में लाहोर पाकिस्तान में पाया जाता है इसलिए इसे लाहोरी नमक भी कहा जाता है अब जानते हैं कि इसे हम क्यों खाते हैं और इसका सेवन सफेद नमक से ज्यादा क्यों नहीं कहते लोग ऐसा क्या हुआ इतिहास में जो घरों में 5-5 साल भरा रहता था, अब इसे आपको खाने के लिए लेना पड़ रहा है, और ये बड़ा आश्चरी की बात है, अब हम सेंधर नमक के फायदे जान लेते हैं, इसके गुण हैं, जिसकी वज़ा से इसे हमारे घरों से दूर किया गया है, हमारे साथ बहुत जाने नहीं देता, जबकि दूसरा जो सेंधर नमक है, जिसका हम उपयोग नहीं करते हैं, जिसे आप खाने में इस्तमाल नहीं करते हैं, उस नमक का क्यमिकल नाम है potassium chloride, और इस potassium chloride का का काम है toxins, शरीर से जो जहर है, उसको बाहर निकालने का, शरीर को साफ और सुथ्रा रखन इन में से 22 तत्व ऐसे हैं जो आपके शरीर के nutrition लेवल को ठीक रखने में मदद करते हैं। अगर आपको भूक न लगती हो जिस दिन भारी चीजों का सेवन करना हैं तब खाने से 10-15 मिनट पहले सेंधा नमक और आधा इंच अद्रक को चवा चवा कर खा लें। आपको इसका नियमिच सेवन करना चाहिए इससे बड़ा फायदा होगा रोज सुबा एक गलास पानी में एक छोड़ा चमत सेधा नमक डालकर ज़रूर पीए। सेंधे नमक को शरीर पर मलने से शरीर साफ हो जाता है चहरा नमक ने लगता है। सेधा नमक यूज़ करने से वसा यहना की फैट घटता है चारीर सुन्दर सुडॉल होता है बीपी वालों के लिए वर्दान है सेधा नमक सेधा नमक डिली रूटिन में इस्तेमाल करने से एस रिप्लेस्मेंट सफेध नमक के तो यह बीपी जो गन्ट्रोल करने लगता है और नमक का काम जो होता है वो नमी को खीच लेना होता है। आपको पता हुआ कि पहले जो नमक आता था उसको खुला छोड़ दें तो गीलागीला हो जाता था। मगर आज का नमक एक्स्ट्रा फ्री फ्लोइंग है जो कभी गीला नहीं होता क्योंकि इसमें जो नमी को आने वाले मिनरल थे वो हटा दिये गए हैं और नमी को सुकारने वाले केमिकल मिलाए हैं जो बहुत ही खतरनाक है जिसका नाम है अलुमूनियम सिलिकेट और पोटाशिय गेर रही है क्योंकि हम लोग सेंधह नमक का इस्तामाल करना चोड़ कर सादा नमक इनकी जो समुद्धरी नमक के इस्तामाल कर रहे हैं आज से 80 साल पहले सेंधह नमक भारत के हर घर में मटके-मटके बर रहता था भारत में जब अंग्रेजों का सहसन्थ तब यह हमारे पर भारती लोग इतने मजबूत और स्वस्त कैसे रखते हैं। उनकी रीसर्च में पागिया कि ये लोग सेंधा नमक खाते हैं, समुद्री नमक नहीं। मगर अंग्रेजों ने हमारे कान भरने शुरू कि ये समुद्री नमक खाने के लिए हमें उकसाने लगे, क्योंकि इसमें आयोडीन होता है, इससे घेंगरोग रुकता है, ये कहने लगे, ये भी सुनने माया, गांधी जी के हांतों नमक का सत्या गरा कराके समुद्री नमक का चटा दिया गया जिसका भारतीं को कौई भी काम नहीं था और वहां से 17 साल बाद 1947 में भारत से पाकिस्तान गोलग कर दिया गया जिसमें सेधा नमक भारत से दूर हो गया क्योंकि इसे नमक लाहौर में मिलता जो कि पाकिस्तान में है देश का बटवारा होने से हमारी साधा नमक हम आज भी नहीं खा रहे हैं तो हमने आपको सारी जानकारी दे यहीं कि साधा नमक कितना ज्यादा पावरफुल कितना ज्यादा इस्तेमाल करने लायक है और आज से ही आप इस्तेमाल करना शूरू करें खासकर बीपी की पेशेंट रसा करना शुरू करें, उन्हें स्वास तलाब जरूर होगा। साधा नमक जहर है, ये बात समझ लें। और इसे वीडियो को जितना हो सके अपने फ्रेंड्स फामली रिलेटिव्स में शेयर करना बिल्कुल न भूलें। मिलते हैं अगरे दिल्चस वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद।